Hello friends, welcome to my channel true reality tech part six stock market intraday trading से रिलेटेड। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आपको स्टॉक सिलेक्शन कैसे करना है। हर वीडियो की तरह मैं स्टार्टिंग में आपसे एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, जो भी मैं आपको बता रहा हूँ या अभी तक आपको जितनी भी नॉलेज हुई है या फिर अभी इतने दिनों से आप बहुत से लोगों की वीडियो को देख रहे होंगे, कोई भी स्ट्रेटेजी हो आपकी उसके थ्रू अभी आप सिर्फ पेपर ट्रेडिंग करें। जब आपको समझ में आ जाए कि intraday trading में कैसे अर्न करना है, कहाँ पे पोजीशन बनानी है, कहाँ पे एग्जिट करना है, उसके बाद ही आपके पास जो बचा हुआ कैपिटल है उसको आप मार्केट में डालें और अपनी पोजीशन क्रिएट करें। तो आज बात करेंगे स्टॉक सिलेक्शन की। स्टॉक सिलेक्शन करने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया हैं जिसके बारे में बात करेंगे। जैसे पहले तो आपको स्टॉक सेलेक्ट करना है, चाहे आप groww app से करें या फिर बाहर किसी वेबसाइट से करें। दूसरी चीज़, उस स्टॉक का मार्केट कैपिटल 5000 करोड़ से कम नहीं होना चाहिए। जितना बड़ा कैपिटल होगा उतनी ज़्यादा उसमें लिक्विडिटी और वॉलेटिलिटी होती है। लिक्विडिटी और वॉलेटिलिटी क्या होती है ये मैं अभी आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। तो उसमें लिक्विडिटी भी होनी चाहिए, हाई लिक्विडिटी, हाई वॉलेटिलिटी। उसके बाद जो अभी आप स्टॉक सेलेक्ट करेंगे उसको एक अपनी पर्टिकुलर वॉच लिस्ट बना के रखेंगे। जो भी स्टॉक आप सेलेक्ट करेंगे उसके चार्ट को एक बार ज़रूर देख लेंगे, भले वो आपने दो सौ रुपये वाला, तीन सौ रुपये वाला स्टॉक सेलेक्ट करा है। लेकिन वॉलेटिलिटी इसको कहते हैं smoothness in the chart. Gap up charts नहीं होने चाहिए या कंसोलिडेट चार्ट नहीं होने चाहिए कि मान लीजिए आपने नौ पंद्रह, साढ़े नौ बजे आपने एंट्री बनाई और उसके बाद आप तीन बीस तक बैठे हैं, मार्केट सिर्फ कंसोलिडेट कर रही है। उस तरह के जो स्टॉक्स होते हैं वो कभी कभार दस बारह दिन में एक बार बहुत ही हाई मारते हैं, एकदम लो मार देते हैं, लेकिन ज़्यादातर वो कंसोलिडेट होके ही चलते रहते हैं। ये कुछ बेसिक क्राइटेरिया हैं और भी एक दो चीज़ें हैं जो मैं आपको अभी अपने सिस्टम की स्क्रीन पे ले चलता हूँ और आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट करते वक्त क्या-क्या देखना है और सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है।
आप मेरे सिस्टम की स्क्रीन देख सकते हैं और यहाँ आज के डे की भी पोजीशन बना रखी है, छः तारीख ट्यूसडे का दिन। और यहाँ मेरी पोजीशन देख लीजिए। क्या देख के मैंने बताया था ये मैं बता देता हूँ, क्योंकि अभी आपके लिए वीडियो बना रहे हैं तो आगे जब आप भी ट्रेड ले तो आपको भी आसान होगा। तो यहाँ देख सकते हैं अभी thirty three rupees fifteen rupees का लॉस चल रहा है और होपफुली अगर सही है मेरी स्ट्रेटेजी जो कि मैं आपको ही बता रहा हूँ तो यहाँ डे एंड पे प्रॉफिट ही होगा। तो यहाँ पे देखिए क्या देख के मैंने ट्रेड लिया। इससे पहले वाले डे यहाँ पे बार बार रिजेक्शन कर रहा था, इसलिए मैंने यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बनाई थी। यहाँ पे रिजेक्शन हुआ था, फिर से यहाँ रिजेक्शन हुआ था। आज मार्केट गैप अप में ओपन हुई और मार्केट फिर से इसी जगह पे आके यहाँ से रिजेक्ट हुई। रिजेक्ट होने के बाद फिर से मार्केट ने ऊपर जाने की कोशिश करी, लेकिन यहाँ से देखिए एक लॉन्ग वीक हैमर बना, जिसके बाद मैंने इस कंफर्मेशन पे अपना ट्रेड लिया और मार्केट वापस से थोड़ी सी रिवर्स हो गई है। इस वजह से यहाँ पे जो आपको लॉस दिखाई दे रहा है। तो वेट करेंगे यहाँ तक कि मार्केट इसके ऊपर ना जाए। स्टॉप लॉस मेरा यहाँ लगा हुआ है। अगर मार्केट रिवर्स हो जाएगी तो मुझे यहाँ पे लॉस होगा, और अगर स्ट्रेटेजी सही है, वीडियो को एंड करने से पहले यहाँ पे मेरा ट्रेड या यहाँ पे मेरा टारगेट पूरा होगा तो मैं आपको दिखा दूंगा कि यहाँ पे मुझे आज डे एंड पे इस स्ट्रेटेजी के थ्रू कितना प्रॉफिट हुआ। और अगर वीडियो कंप्लीट हो जाएगी बनाने से पहले तो फिर कोई बात नहीं, आपको नेक्स्ट वीडियो में बताते हैं।
तो बात करते हैं आज स्टॉक सिलेक्शन की, कि कैसे आपको स्टॉक सेलेक्ट करना है। और स्टॉक सेलेक्ट करने के लिए मैंने आपको कुछ चीज़ें बताई थी, जैसा कि groww app में से कैसे स्टॉक सेलेक्ट करेंगे, अगर आप groww app नहीं यूज़ कर रहे हैं तो कैसे स्टॉक सेलेक्ट करेंगे, कितने वाले स्टॉक सेलेक्ट करना है, इसके ऊपर मैं पहले रिस्क रिवॉर्ड रेशियो में बता चुका हूँ। एक बार फिर से आपको जल्दी से बता देता हूँ। टेन थाउजेंड के कैपिटल से हंड्रेड रुपीज़ का स्टॉक, ट्वेंटी थाउजेंड के कैपिटल से टू हंड्रेड वाला स्टॉक, इस तरह से ही आप आगे बढ़ते रहेंगे। थर्टी थाउजेंड पे थ्री हंड्रेड वाला स्टॉक, आपका जितना कैपिटल होगा उसी पे आपका स्टॉक का सिलेक्शन होगा और उसी से आपकी अर्निंग और एसएल लगेगा, जो कि आप रिस्क रिवॉर्ड रेशियो इस वाले वीडियो में देख सकते हैं। फर्स्ट थिंग होगी कि स्टॉक को कैसे सेलेक्ट करना है। तो फ्रेंड्स, अगर आप groww app इस्तेमाल करते हैं, और वैसे एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, वो भी मैं आपको बताता चलूँ, अगर आप सिर्फ मोबाइल से ट्रेड कर रहे हैं तो हो नहीं पाएगा, आपके पास कोई टैब, लैपटॉप या सिस्टम होना चाहिए, क्योंकि मोबाइल में आप अपने ट्रेड को एग्जीक्यूट कर सकते हैं, एग्जिट कर सकते हैं, पोजीशन क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन चार्ट देखना थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाता है क्योंकि मोबाइल की स्क्रीन छोटी होती है। तो इसलिए मेरा सजेशन है कि अगर आपके पास कोई टैब, लैपटॉप, डेस्कटॉप है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो मोबाइल को हॉरिजॉन्टल करके पहले चार्ट को देखें, उसके बाद स्टॉक में अपनी पोजीशन को क्रिएट करें। बात करते हैं कि अगर आप ऐप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको चीज़ें कहाँ दिखेगी और अगर वेबसाइट इस्तेमाल कर रहे हैं तो चीज़ें कहाँ दिखेगी। देखिए, ये groww app में साइन इन करने के बाद आपके सामने इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। ये होम पेज है और इसी तरह से जैसे ही आप लॉगिन करेंगे ऐप में तब भी आपके सामने इसी तरह की स्क्रीन आएगी। बस उसमें ये होगा, ये यहाँ पे जो आपको योर इन्वेस्टमेंट वाला हिस्सा दिख रहा है ये आपको मोबाइल की स्क्रीनों में नहीं दिखेगा, सिर्फ यहाँ तक दिखता है। जितना ही लिखा था most bought on Groww index, ये सब आपको फ्रंट स्क्रीन पे ही दिख जाएगा। तो यहाँ पे सबसे ऊपर दिया है सर्च का ऑप्शन। आप यहाँ पे अगर आपको कोई स्टॉक पता है तो सर्च कर सकते हैं। वैसे मुझे पता है आपको बड़ी-बड़ी कंपनीज़ के ही नाम पता होगा, जैसे कोटक महिंद्रा, आईसीआई, एचडीएफसी, टाटा और बजाज, हिंदुस्तान। तो ये सब कंपनी के स्टॉक आपके दिमाग में हैं क्योंकि ये बड़ी कंपनियां हैं, लेकिन इनके स्टॉक के प्राइस भी बहुत बड़े होंगे। जैसे आपने टाटा कहा, टाटा मोटर्स, अब आपको टाटा मोटर्स का अगर स्टॉक देखना है, क्योंकि हर कंपनी एमएनसीज हैं, मतलब मल्टीपल फील्ड्स में है, तो यहाँ देखिए टाटा स्टील भी है, टाटा मोटर्स भी है, टाटा टेली सर्विस है, पावर है। अब आप जैसे टाटा कंसल्टेंट है, अब यहाँ मोटर का स्टॉक आपको सेलेक्ट करना था तो आप ऐसे सर्च करेंगे तो देखिए यहाँ पे एक हज़ार रुपये से ऊपर चल रहा है टाटा मोटर्स का स्टॉक। तो इस तरह से आप सर्च कर करके यहाँ पे नहीं ढूंढ पाएंगे, तो इसलिए यहाँ groww app में बहुत ही एक हेल्पफुल चीज़ दी है। थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, intraday trading के लिए आपको गाइडेंस कर रहे हैं कि कैसे स्टॉक सिलेक्शन करना है, क्या स्ट्रेटजीज आपको अपनानी है जिसके बाद आप प्रॉफिटेबल हो सकते हैं। तो यहाँ थोड़ा स्क्रॉल करके जब नीचे आएंगे तो यहाँ आपको एक ये ऑप्शन मिलेगा फनल टाइप में। तो मोबाइल में इसका नाम ऑल स्टॉक्स करके है, सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं फिल्टर्स के ऑप्शन दिए जो काफ़ी हेल्पफुल है। तो यहाँ स्टॉक सेलेक्ट करने में आपको कुछ चीज़ों का ध्यान देना है। पहली चीज़ यहाँ पे सेक्टर्स दिए हैं कि आप किस फील्ड में स्टॉक को सेलेक्ट कर रहे हैं, media, IT, industry, telecom, automobiles, banking, agriculture. तो यहाँ से आप कोई ऑप्शन ना सेलेक्ट करिएगा कि आपको सिर्फ इसी में आप स्टॉक सेलेक्ट करना है, वरना आप रिस्ट्रिक्ट रह जाएंगे एक पर्टिकुलर सेक्टर्स में। तो यहाँ पे इस ऑप्शन को ऐसे ही छोड़ दीजिए। थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे फिर इंडेक्स आ जाता है, जैसे अपना bank Nifty, Sensex, bank E X, B S C. तो इसके अंदर जितने भी स्टॉक्स आते हैं अगर आप उसी पे ट्रेड करना चाहते हैं, लेकिन वो सारे स्टॉक्स काफ़ी महंगे होंगे। मैं आपको एग्जांपल के तौर पे दिखा देता हूँ, जैसे निफ्टी 50 का है, ये निफ्टी बैंक का है। यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ आपके सामने सिर्फ निफ्टी बैंक में जितने भी बैंक्स ऐड हैं उसके स्टॉक्स आ जाएंगे, लेकिन स्टॉक्स की प्राइस देख सकते हैं कोई भी सौ रुपये के करीब नहीं है। मैं बेसिक से लेके चल रहा हूँ, बाकी आपके कैपिटल पर डिपेंड है कि आप कितने वाला स्टॉक सेलेक्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे एक स्टॉक है जो कि I D F C first bank का है, जो कि बहत्तर रुपये का है और ये निफ्टी बैंक के अंदर ऐड है। तो इस तरह से भी आप स्टॉक को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा और स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है मार्केट कैपिटल। यहाँ पे जीरो कैपिटल से लेकर मार्केट कैपिटल सीआर लिखा है, तो तीन का मतलब तीन करोड़ रुपए है यहाँ पे। बाकी आप जीरो गिन लेंगे कितने लगे हैं, कितने करोड़ का यहाँ पे बताया है मार्केट कैपिटल। इसका मतलब इससे ज़्यादा किसी कंपनी का नहीं है, इसीलिए मैक्सिमम पोजीशन बताइए। तो यहाँ पे करना क्या है, आप जो भी स्टॉक सेलेक्ट करेंगे उसकी मार्केट कैपिटल 5000 करोड़ से नीचे नहीं होनी चाहिए। देखिए अब यहाँ पे जो भी स्टॉक्स आ रहे हैं वो 5000 करोड़ से, और ये मैक्सिमम जो प्राइस दिया है यहाँ तक के हैं। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि इससे नीचे के स्टॉक सेलेक्ट मत करिएगा, क्योंकि उसमें लिक्विडिटी और वॉलेटिलिटी नहीं होती है। लिक्विडिटी और वॉलेटिलिटी क्या होती है ये मैं अभी आपको बताऊंगा आगे। तो ये करने के बाद मार्केट कैपिटल भी आपने सेलेक्ट कर लिया। मार्केट कैपिटल के बाद अब आता है क्लोज प्राइस। क्लोज प्राइस जो आपका होना चाहिए हंड्रेड रुपीज़ वाले स्टॉक में, मैं एक आपको आइडिया बता दे रहा हूँ, इससे आप कैलकुलेट कर लेंगे कि टू हंड्रेड का कैसा होगा, थ्री हंड्रेड का कैसा होगा, फोर हंड्रेड, फाइव हंड्रेड, फिर आपके कैपिटल पर डिपेंड करता है आप कितने वाला स्टॉक सेलेक्ट कर रहे हैं। अगर हंड्रेड वाला स्टॉक सेलेक्ट करना है तो उसकी प्राइस सेवेंटी फाइव से कम नहीं होनी चाहिए। तो इसलिए यहाँ पे जो क्लोज प्राइस है आप राइट की तरफ से हंड्रेड रुपीज़ के करीब ले जाएंगे। तो यहाँ पे फाइव हंड्रेड तक आया है अभी और ये हो गया हंड्रेड। तो सेवेंटी फाइव रुपीज़ से कम ना हो और वन ट्वेंटी रुपीज़ या कह सकते हैं वन फिफ्टीन रुपीज़ से ज़्यादा ना हो। जो इस प्राइस रेंज में आएंगे वो सब आपके हंड्रेड रुपीज़ वाले स्टॉक मान के चलिएगा। इसी तरह से आप टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड का कैलकुलेट कर लीजिएगा। और अगर आपको डेढ़ सौ, ढाई सौ वाले नियर अबाउट के प्राइस वाले स्टॉक सेलेक्ट करने हैं तो आप उसको कंसिडर करिएगा वन ट्वेंटी फाइव से ऊपर और वन सेवेंटी फाइव से नीचे, तो वो आपके डेढ़ सौ रुपये वन फिफ्टी वाले प्राइस के रेंज में आ जाएंगे। तो यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ का स्टॉक आपने सेलेक्ट कर लिया, मार्केट कैपिटल आपने सेलेक्ट कर लिया है, बाकी आपको यहाँ कुछ सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पे देखिए मार्केट में क्या प्राइस चल रहा है उस स्टॉक का, यहाँ पे आपको देखना है जो प्राइस 75 से ऊपर हो वही आपको सेलेक्ट करना है। फॉर एग्जांपल के तौर पे सबसे पहला सिक्सटी वन रुपीज़ है इंडियन ओवरसीज़ बैंक का, ये आपको सेलेक्ट नहीं करना है। यहाँ पे देख सकते हैं आईडीबीआई बैंक, ये आप सेलेक्ट कर लेंगे। N H P C ninety nine पे ये सेलेक्ट कर लेंगे। फिर थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, 69 है, 72 है, नहीं सेलेक्ट करेंगे। ये देखिए G M R airport infra, ये आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद और नीचे आएंगे तो इस तरह से आप स्क्रॉल करते रहेंगे। यहाँ पे देखिए नंबर ऑफ पेजेस सबसे नीचे आपको मिल जाएगा और यहाँ पे जो स्टॉक्स, अ, शो होते हैं वो बेस्ट स्टॉक्स होते हैं। तो इसलिए आप यहाँ पे देखिए जैसे Tata steel B S B S L ये 85 रुपीज़ है। तो इस तरह के स्टॉक जो 75 से ऊपर और 110 115 के करीब होंगे उन सबको आप 100 रुपीज़ वाले, यहाँ पे जैसे आपने स्टॉक अपने देख लिए कौन-कौन से हैं तो उसको आप पेपर पे भी लिख सकते हैं, लेकिन अगर ऐप के थ्रू सब कुछ आप करते हैं तो मेरा सजेशन है आप उसको अपनी ऐप में एक वॉच लिस्ट बना के ही ऐड करें। अब जैसे ये टाटा स्टील बी एस एल है जो कि 85 रुपीज़ चल रहा है, मतलब 100 रुपीज़ के करीब है, तो ये प्लस का बटन आपको आखिरी में मिलेगा, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और इस तरह से एक वॉच लिस्ट ओपन हो जाएगी। जो वॉच लिस्ट आपने बनाई है वो आपके सामने ओपन हो जाएगी। सिंपल ही आप इसके आगे जो, जो टैग बटन है इस पर क्लिक करेंगे, स्टॉक उस वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगा। जैसे 100 रुपीज़ के करीब था तो मुझे ये 100 रुपीज़ वाले स्टॉक में ऐड करना था, यहाँ क्लिक करा और ये 100 रुपीज़ वाले स्टॉक में ऐड हो गया और यहाँ पर टिक आ गया। तो स्टॉक सिलेक्शन हो गया। अब अभी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ हैं जो कंप्लीट नहीं हुई है। अभी आपने सिर्फ स्टॉक सेलेक्ट कर लिया है कुछ चीज़ें देख के, लेकिन अगर मान लीजिए आपके पास groww app नहीं है तो कैसे आप स्टॉक सेलेक्ट करेंगे? हो सकता है आप कोई दूसरी ऐप इस्तेमाल कर रहे हो या अभी सिर्फ पेपर ट्रेडिंग कर रहे हो, अपने अकाउंट भी ना ओपन करा हो, डीमैट अकाउंट, तो आप नेट पे सर्च करेंगे स्टॉक्स अंडर 100 रुपीज़ और उसके आगे लिख देंगे 5 पैसा। 5 पैसा एक वेबसाइट है जिसके अंदर स्टॉक सब लिस्ट रहते हैं, लेकिन कौन सा यूआरएल आपको क्लिक करना है ये मैं बता दे रहा हूँ। जैसे ये लिखा है 5 पैसा स्टॉक्स अंडर 100, उसके आगे लिखा है list of best shares under 100, तो आपको इस तरह के यूआरएल को ओपन करना है। इसी तरह अगर आप 200 वाला ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पे लिखिए 200, इंटर करिए और उसके बाद ये स्टॉक्स अंडर 200, लेकिन इसके आगे कुछ और लिखा है रेंगटन इंडिया, इसको नहीं ओपन करेंगे। थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, जैसे ये लिखा है 500 का, जहाँ पे लिखा हो लिस्ट ऑफ बेस्ट शेयर्स, उसी यूआरएल को आप ओपन करेंगे। तो यहाँ पे जैसे ये 500 वाला है, चलिए इसको आपको एग्जांपल के तौर पे बताते हैं, बाकी आप अपना सर्च कर सकते हैं इस पे जो भी आपको लिखना है। तो stocks under 500 rupee list of best shares, इस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ आपके सामने जो बेस्ट शेयर्स होंगे और वो ओपन हो जाएंगे जो 500 रुपीज़ के नियर अबाउट होंगे, जैसे मैंने आपको अभी groww app के स्क्रीनर में बताया था। जैसे मैंने एक चीज़ आपको और बताई थी कि मार्केट कैपिटल, तो जो स्टॉक आप उठाएंगे यहाँ 500 रुपये वाला, उसका मार्केट कैपिटल भी फिर ज़्यादा होना चाहिए। अगर 100 रुपीज़ का उठा रहे हैं, मार्केट कैपिटल 5000 के करीब है, तो 500 का उठा रहे हैं तो उसकी मार्केट कैपिटल भी कम से कम, कम से कम 10,000 करोड़ के ऊपर होनी चाहिए। यहाँ पे मार्केट कैपिटल के सबसे प्राइस लिखें, आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, क्योंकि जिसका जितना मार्केट कैपिटल होगा, जितना करंट प्राइस होगा, उसी हिसाब से उसमें लिक्विडिटी और वॉलेटिलिटी होती है। लिक्विडिटी वॉलेटिलिटी बहुत ज़रूरी है, ये जानना आपके लिए क्या होता है। तो अब आप समझ गए हैं कि आप groww app के थ्रू कैसे स्टॉक को सेलेक्ट करेंगे और विदाउट groww app के थ्रू कैसे करेंगे। ये तो स्टॉक सिलेक्शन हो गया। लिक्विडिटी क्या होती है ये मैं आपको समझा देता हूँ।
जैसे ये एक चार्ट है एमएमटीसी का, जिसका प्राइस 103 चल रहा है। तो होम पे आ गए हैं और आपको ये एमएमटीसी का है चार्ट, मैं इस पे बताता हूँ एग्जांपल के तौर पे ये 103 रुपये का इसका प्राइस चल रहा है। जब स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, इसी तरह अपनी ऐप में भी जब आप कोई स्टॉक को सर्च करेंगे तो आपके सामने पहले इस तरह की स्क्रीन आती है। चाहे डेस्कटॉप, लैपटॉप, टैब में ओपन हो, तो आपको स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है। नीचे की तरफ आने के बाद यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है और मार्केट सेल ऑर्डर क्वांटिटी। देखिए ये चीज़ आप ज़रूर देख लीजिएगा, इसको लिक्विडिटी कहते हैं। इसको लिक्विडिटी इसलिए कहते हैं कि मार्केट में जब भी आप कोई स्टॉक बाय करते हैं तो मार्केट में कुछ सेलर्स भी होने चाहिए। आपने कोई स्टॉक बाय करा तो आप उसको बेचेंगे किसको, और अगर आपने कोई चीज़ सेल करी तो उसको सामने से ख़रीदने वाला भी होना चाहिए। तो जब भी कोई स्टॉक सेलेक्ट करे तो उस पर ध्यान रखिए कि कम से कम कम से कम 15% से लेकर 85, मतलब या तो 85% सेलर हो या बायर हो, या 15% सेलर हो या बायर हो, इस तरह से। जैसे अभी चल रहा है कि बायर देखिए इसमें 23% है और सेलर ऑर्डर क्वांटिटी 76% है। मान लीजिए सेलर 100% हो जाएंगे, बायर कोई होगा नहीं, और आपने इस स्टॉक को बाय कर लिया तो आप बेचेंगे किसको? क्योंकि कोई भी आप क्वांटिटी बाय करेंगे, कोई भी स्टॉक बाय करेंगे तो कोई सामने ख़रीदने वाला भी होना चाहिए। बहुत से ऐसे स्टॉक होते हैं जिसमें लिक्विडिटी बहुत ही कम होती है, 1% या 2% बायर होते हैं या 4-5% बायर होते हैं। आपने स्टॉक बाय करा, 2-3 घंटे बाद पता चलता है सारे सेलर्स हैं, कोई बायर है ही नहीं, तब आप उस स्टॉक को सेल नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए हमेशा लिक्विडिटी ज़रूर देखें। मिनिमम मेरा कहना है 15% तो बायर, या फिर 15% अगर मान लीजिए बायर ज़्यादा है तो सेलर, जो भी हो 15% से कम नहीं होना चाहिए। तो रेशियो इस तरह का होगा, जैसे अभी twenty four is to sellers में है 75, तो ये सही है, 25% है। अगर कोई स्टॉक बाय करेंगे 1-2 घंटे में आप इंट्राडे में एग्जिट करना चाहते हैं तो इतनी जल्दी ये 25% जो बायर्स हैं वो सेलर्स नहीं बन जाएंगे या गायब नहीं हो जाएंगे या 100% सेलिंग नहीं हो जाएगी। इसी तरह से मैं कोई दूसरा स्टॉक भी आपको दिखाता हूँ, जैसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है। ये सब बहुत बड़े स्टॉक्स हैं, मैं छोटे स्टॉक्स आपको लूँगा जिससे आपके समझ में, जैसे IFCI वाला, ये देखिए 76 रुपीज़ का है, लेकिन इसके आ, मैं बायर और सेलर दिखा देता हूँ लिक्विडिटी। देखिए यहाँ पे भी 25% चल रहा है। तो यहाँ पे अगर कोई सेल करता है अपने स्टॉक्स को तो तुरंत यहाँ बायर इतने ज़्यादा हैं कि आराम से आपका स्टॉक निकल जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, इसको लिक्विडिटी कहते हैं। अब वॉलेटिलिटी क्या होता है ये भी मैं बता दूँ। तो वॉलेटिलिटी आपको मैं चार्ट पे ले चल के समझाता हूँ। और ये देखिए अभी वीडियो बना रहे हैं जैसा मैंने बताया था, और धीरे धीरे वेट करा, मार्केट यहाँ पे जो हैमर कैंडल है रेजिस्टेंस के पास वहाँ तक गई, लेकिन होल्ड करा। जैसा मैंने आपको इससे पहले बताया था रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फोबिया वाला कि मार्केट घूम रही है, डर के मारे एग्जिट कर देते हैं, तो उस पर जब कंट्रोल कर लेंगे तो इस तरह का आपका लॉस नहीं होगा। और यहाँ पे अभी देखिए जो लॉस चल रहा था वो एक सौ उनतीस रुपये के प्रॉफिट में चल रहा है। तो ये अप एंड डाउन होता रहेगा, लेकिन आपको थोड़ा सा वेट करके और अपने फोबिया पे कंट्रोल करके चलना पड़ेगा। बात करते हैं यहाँ पे वॉलेटिलिटी की, जिसको हम लोग स्मूथ चार्ट भी कह सकते हैं।
अब स्मूथ चार्ट क्या है पहले मैं आपको बता दूं। देखिए एक ये चार्ट है आपके सामने एमएमटीसी का या किसी का भी आप ओपन कर लिए तो चार्ट देखिए आपको दिख रहा है साफ साफ कैंडल यूँ बन रही है, ऐसे ऐसे बन रही है। क्लियरली आपको दिख रहा है कि कैंडल हाँ ज्वाइंट है, एक कैंडल के एंड पे दूसरी कैंडल बन रही है। बहुत से चार्ट ऐसे होते हैं जिसमें गैप अप कैंडल्स बनती हैं, उस तरह के आपको चार्ट को इस्तेमाल नहीं करना है स्टॉक सिलेक्शन के बाद। मेरा मतलब ये है, देखिए जैसे मैं आपको समझा दूं, जैसे ये स्टॉक में ये देखिए इस तरह से अगर आपको लग रहा है बन रहा है या फिर कहीं गैप अप नहीं हो रहा है, जब भी कैंडल बनती है तो इस तरह से बनती है। और गैप अप ओपन हो या वो बात अलग है, लेकिन जब चार्ट एक बार स्टार्ट हो गया नौ पंद्रह पे तो उसके बाद स्मूथली क्रिएट हो रहा है, तो इसको कहते हैं स्मूथ चार्ट या वॉलेट या वॉलेटिलिटी। ये होना बहुत ज़रूरी है। अगर वॉलेटिलिटी नहीं होगी, मान लीजिए कोई भी स्टॉक ओपन हुआ और वो उसी जगह पे रेंज करता रहा, मान लीजिए यूं यूं करके रेंज करता रहा, वॉलेटिलिटी नहीं है, तो इस तरह के स्टॉक को बिल्कुल सेलेक्ट मत करिए। जब आप स्टॉक कोई सेलेक्ट कर लेते हैं, उसको वॉच लिस्ट में ऐड कर लेते हैं, तो उसके बाद हमेशा देखिए कि उसमें स्मूथनेस और वॉलेटिलिटी है कि नहीं। इस तरह के चार्ट बनने चाहिए जिसमें अप एंड डाउन हो, तभी आप कहीं पे पोजीशन बनाएंगे और तभी आप अर्निंग कर पाएंगे। इस, ये स्मूथ चार्ट और वॉलेटिलिटी है। अब मैं आपको एक और दिखाता हूँ जिसमें किस तरह से चार्ट बनता है, तो इस तरह के चार्ट को आपको सेलेक्ट नहीं करना। अब ये देखिए एक चार्ट है इक्विटस स्मॉल फिन फाइनेंस का। अब यहाँ पे देखिए किस तरह से कैंडल बनी, एक के बराबर एक, एक के बराबर एक, ज़्यादातर इस स्टॉक में एक के बराबर एक, एक के बराबर एक ही कैंडल्स बनती रहती हैं। इस वजह से इस तरह के चार्ट को आपको सेलेक्ट नहीं करना। कभी कभार जाके देखिए कितना बड़ा मूवमेंट ये देता है, लेकिन ज़्यादातर ये देखिए एक के बाद एक के बाद एक कैंडल्स बनती है, तो इसमें वॉलेटिलिटी है ही नहीं। चार्ट होना चाहिए कुछ ऐसा दिखे आपको जिसमें आप कहीं ना कहीं अपनी पोजीशन बना सके, तब आप अर्निंग कर पाएंगे। ये जो सीधा सीधा चार्ट चल रहा है, इस चार्ट में आप कोई अर्निंग नहीं कर पाएंगे। कहीं पोजीशन बनाएंगे, घंटों बैठे रहेंगे नौ पंद्रह से तीन बीस तक और कोई अर्निंग नहीं होगी, जबकि थोड़ा बहुत ब्रोकरेज दे के जाएंगे तो आपका लॉस ही होगा। तो स्टॉक सिलेक्शन के बाद इस चीज़ का ध्यान ज़रूर रखिएगा। और मूवमेंट जो हो कम से कम दो रुपये का मूवमेंट तो हो। जैसे यहाँ पे आपने कहीं पोजीशन बनाई मान लीजिए, और नीचे तक मार्केट आया, ये एक सौ सात रुपये था, नीचे तक मार्केट आया ये एक सौ चार रुपये, तो एक सौ सात, एक सौ चार, तीन रुपये का मूवमेंट हुआ। तो कम से कम तीन चार रुपये का मूवमेंट तो हो सौ रुपये वाले स्टॉक में, मिनिमम दो रुपये, मैक्सिमम जितना हो जाए आपके लिए अच्छी बात है, लेकिन मैक्सिमम मैंने देखा है सौ रुपये वाला स्टॉक बहुत ही कम महीने दो महीने बाद ही कहीं जाके वो आठ नौ रुपये तो टच करता है एक ही दिन में, वरना वो तीन चार रुपये, पाँच रुपये या फिर दो रुपये का मूवमेंट होता है। ये बहुत है अर्निंग के लिए। तीन सौ की क्वांटिटी लेंगे तब भी छः सौ की अर्निंग है जैसे बताया था, बाकी आपके कैपिटल पे डिपेंड करता है। लिक्विडिटी मैंने आपको समझा दी क्या होती है, volatility, smooth chart, market capital जो भी आप सेलेक्ट कर रहे हैं फाइव थाउजेंड से कम ना होना चाहिए, और वॉच लिस्ट में ज़रूर ऐड कर ले। और यहाँ पे लिख देना, अरे मैं अपनी वॉच लिस्ट ही दिखा दे रहा हूँ आपको। यहाँ पे होम पे चलते हैं, होम पे चल के दिखाते हैं तो आपको सही से दिख जाएगी। ये देखिए होम पे, ये वॉच लिस्ट है, तो ये thousand rupees stock, three hundred rupees stock, hundred rupees stock, fifty rupees stock, two hundred rupees, इससे आपको आइडिया है कि किसके अंदर कितने रुपए वाला स्टॉक है। बाकी कुछ और भी आप बना सकते हैं अगर आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट है, या फिर कुछ आप पेंडिंग में स्टॉक रख सकते हैं फ्यूचर के लिए। लेकिन स्टॉक का नाम इस तरह से लिखेंगे तो आपको पता रहेगा कि किसके अंदर कितने रुपए वाला स्टॉक है। ये सारी जो चीज़ें मैंने आपको बताई है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो कभी भी स्टॉक सिलेक्शन करिए, इन चीज़ों को ज़रूर देखिए, तभी आपको मूवमेंट मिलेगा। और वॉलेटिलिटी के बिना आप intraday trading नहीं कर पाएंगे। तो वॉलेटिलिटी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। ये जो मैंने अप एंड डाउन बनाया है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बिना तो किसी भी ट्रेड में आप बिल्कुल पोजीशन क्रिएट मत करिएगा।
आपको समझ में आया होगा स्टॉक सिलेक्शन कैसे करना है। अब आपके पास कैंडल स्टिक के बारे में नॉलेज है, सपोर्ट रेजिस्टेंस के बारे में नॉलेज है, स्टॉक कैसे सेलेक्ट करना है इसके बारे में आपको पता है। अब आप पेपर ट्रेडिंग चाहे तो आज से शुरू कर सकते हैं। मैं अभी भी आपको नहीं सजेस्ट करूंगा कि अगर इतनी नॉलेज हो भी गई है तो आप तुरंत मार्केट में कूद जाइए और आपके पास जो बचा हुआ कैपिटल है उसको आप लगाइए, या फिर आप रिकवरी करना चाहते हैं जो भी आपने लॉस करा है उसको आप जल्दी से रिकवर कर लीजिए, क्योंकि इतना आसान नहीं है। अगर ऐसा होता तो हर कोई जो भी लाखों के लॉस में है वो एक दो दिन में अपना लॉस कवर कर लेता। तो इसलिए पेपर ट्रेडिंग करिए। अभी और भी बहुत सी इंपॉर्टेंट वीडियो आना बाकी हैं, तो जब तक आप एक महीने पेपर ट्रेडिंग करिए, उसका जो भी रिजल्ट हो वो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। स्ट्रेटजीज़ को फॉलो ज़रूर करिए। इन शॉर्ट में बता दूं, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पे जो कैंडल बने उसी पे आप बाय करिए, अपने पोजीशन को एग्जीक्यूट करिए। अगर आपका प्रॉफिट हो जाए तो आप सपोर्ट से अगर चले हैं तो रेजिस्टेंस तक का वेट ना करिए, रेजिस्टेंस से चले हैं तो आप सपोर्ट तक का वेट ना करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा अर्न कर सके। आपका अगर टारगेट पूरा हो गया है तो वहीं से एग्जिट कर जाइए। अगर एक ट्रेड में टारगेट पूरा हो गया है तो उनसे सिस्टम को क्लोज कर दीजिए। अगर लॉस हुआ है तो आप दो ट्रेड एक दिन में लीजिए, ज़्यादा आप ट्रेड ना लीजिए। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी जो मैंने रिस्क रिवॉर्ड रेशियो में इससे पहले वाले वीडियो में बताई थी। तो I hope video आपने एंजॉय करी होगी। अगर एंजॉय करी है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks for watching my video.